Hello everyone, welcome back to my channel. So आज की इस video में मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक बहुत ही beautyfull neck design जो बहुत ही इजी बनेगा एंड बहुत ही ज़्यादा beautyfull बनेगा ये। तो चलिए video को करते हैं स्टार्ट। उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा एंड बेल का आइकन भी क्लिक कर लीजिएगा। तो यहाँ पे मैंने अपना शर्ट को cutting करके रखा हुआ है ऑलरेडी। तो यहाँ पे मैंने यहाँ पे बुकरम ले लिया है। बुकरम मैंने चौड़ाई बारह इंच एंड लंबाई आठ इंच के करीब ली है। उसके बाद मैंने इसे फोल्ड कर दिया है। फोल्ड करने के बाद आपको यहाँ पे अपने नेक की मार्किंग करनी है। तो मैं यहाँ पे पाँच इंच का पे मार्क करूँगी। तो जिस तरीके से मैं video में दिखा रही हूँ उसी तरीके से आपको मार्किंग करनी है। तो यहाँ पे मैं लंबाई में सेवन इंचेस लूँगी इसमें। तो आपको थोड़ा लंबाई में ज़्यादा ही लेना है क्योंकि इसमें ट्रायंगल शेप आएगा। तो मैं यहाँ पे एक इंच एक्स्ट्रा लूँगी। वैसे मैं छः इंच पहनती हूँ अपना नेक। तो यहाँ पे मैंने सेवन इंचेस पे मार्क किया है। सेवन इंचेस पे मार्क करने के बाद मैं यहाँ पे दोनों मार्किंग को मिला दूँगी। इस तरीके से एक बॉक्स बनाने के बाद आपको एक ऊपर से निशान लगाना है ढाई इंच पे। तो यहाँ पे मैंने ढाई इंच पे मार्किंग कर ली है। उसके बाद एक इंच पे आपको मार्किंग करनी है इधर से। उसके बाद इसे आप स्केल की हेल्प से मिला देंगे इन दोनों मार्किंग को। तो ये कुछ इस तरीके का शेप आएगा। शेप आने के बाद आपको एक ट्रायंगल लेना है। कुछ इस तरीके से मैंने ऑलरेडी कट करके रखा हुआ है ये। तो यहाँ पे मैं इसकी लंबाई चौड़ाई बता देती हूँ। तो सबसे पहले इसकी जो लंबाई है मैंने एक इंच ली है एंड पौने इंच की चौड़ाई ली है। उसके बाद एक ट्रायंगल शेप बना दिया है। तो सबसे पहले बंद करके ट्रायंगल को इस तरीके से आपको बीच में मार्किंग इस तरीके से मार्क करना है। तो यहाँ पे मैंने बंद कर रखा है ट्रायंगल को। उसके बाद खोल लेना है ट्रायंगल शेप को एंड इस लाइन के ऊपर रखना है एंड इसी तरीके से मार्किंग करते चले जाना है जिस तरीके से video में दिखाया जा रहा है। सो गाइज यहाँ पे मैंने सारे ट्रायंगल को बना लिया है। उसके बाद इसके बराबर से आपको एक एक इंच पे मार्क करना है। तो ये जो लाइन है आपको लाइन से ही एक एक इंच पे मार्क करना है। तो ट्रायंगल शेप जो है मैंने यहीं तक बनाया है जहाँ तक video में दिखाया जा रहा है। उसके बाद इन सबको मिला देंगे एक साथ। तो यहाँ पे मिलाने के बाद मैं इसे cutting कर लूँगी। सो यहाँ पे मैंने अपने नेक को कट कर लिया है। तो इसका लुक जो है वो कुछ इस तरीके से आएगा। तो यहाँ पे cutting करने के बाद आपको जो ये बीच वाला पार्ट इसके अंदर से जो निकलेगा उसे आपको संभाल के रखना है क्योंकि आगे हम इसमें थोड़ा सा काम करेंगे। तो यहाँ पे मैंने फैब्रिक के ऊपर इसे चिपका लिया है अच्छे से। उसके बाद ये क्वार्टर इंच कपड़े को हम इस तरीके से फोल्ड कर देंगे। फोल्ड करने के बाद तो हम अपनी शर्ट पे इसे लगाएंगे। जिस तरीके से नॉर्मल नेक हम बनाते हैं इसी तरीके से हम इस नेक को बनाएंगे। तो बिल्कुल सेंटर में आपको रखना है एंड ट्रायंगल की शेप में आपको अच्छे से इस पर स्टिच कर लेना है बिल्कुल बुकरम के बराबर बराबर। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले ऑल पिन से इसे नेक को सिक्योर कर लूँगी जिससे हम जब इस पर नेक बनाएंगे तो ये इधर उधर नहीं होगा। तो अच्छे से आपको ऑल पिन लगा देनी है इसमें।
तो अब मैं बिल्कुल बुकरम के बराबर बराबर इसके स्टिच करूँगी। तो यहाँ पे आपको आराम से बिल्कुल स्टिच करना है। और जब आप इस को ट्रायंगल शेप में लाएंगे तो निडल को अंदर करना है, उसके बाद ही फैब्रिक को घुमाना है। तो अच्छे से आपको निडल को अंदर करना है, उसके बाद फैब्रिक को घुमाएं आप, ध्यान रखें। इससे आपका बहुत ही अच्छे से स्टिच हो जाएगा पूरा नेक। सो गाइज़ यहाँ पे मैंने स्टिच कर लिया है। उसके बाद मैं सारी ऑल पिंसों को निकाल लूँगी। निकालने के बाद मैं इसको क्वार्टर इंच कपड़ा छोड़ते हुए इसे cutting करेंगे हम। तो अच्छे से आपको cutting करना है इसमें, ध्यान रहे आपकी सिलाई ना कटे, क्वार्टर इंच कपड़ा आपको छोड़ना पड़ेगा इसमें। तो पूरे ही नेक को मैं इसे कट कर लूँगी। सो गाइज़ यहाँ पे मैंने अपने नेक को कट कर लिया है। उसके बाद हम इसके बीच में छोटे छोटे से कट लगा देंगे। तो कट लगाने के लिए आपको इस चीज़ का ध्यान रखना पड़ेगा कि इसमें सिलाई ना कटे। ज़्यादातर लोगों की इसमें सिलाई कट जाती है। उसके बाद हम इसे राइट साइड पे टर्न करेंगे। तो बिल्कुल हल्के हाथों से आपको इसे टर्न करना है एंड अच्छे से इसकी नोकों को निकाल लेना है बाहर की तरफ। ये देख सकते हैं किस तरीके से हम निकाल रहे हैं। आप चाहे तो कोई नोकीली चीज़ से भी इसे निकाल सकते हैं। मैं यहाँ पे पेन का इस्तेमाल कर रही हूँ। सो गाइज़ यहाँ पे मैंने सारे ट्रायंगल को बाहर की तरफ निकाल लिया है एंड उसके बाद आयरन कर लिया है इसके ऊपर। उसके बाद हमने यहाँ पे न्यूज़पेपर लिया है एंड जो बीच में से हमारा फैब्रिक बचा था, सॉरी बुकरम बचा था, उसे ले लेना है एंड उससे एक इंच एक्स्ट्रा पे आपको मार्किंग करना है। जैसे इसकी चौड़ाई पाँच इंच पे थी तो मैं यहाँ पे छः इंच पे मार्क करूँगी एंड लंबाई इसकी सात इंच पे थी तो मैं यहाँ पे आठ इंच पे मार्क करूँगी। उसके बाद एक बॉक्स को आपको बना लेना है इस पर। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से जैसे हम नेक पे बनाते हैं इसी तरीके से आपको इस पे बनाना है। तो एक लाइन हमारी ड्रॉ हो गई है, उसके बाद दूसरी लाइन पे भी आपको इसी तरीके से ड्रॉ कर लेना है। तो यहाँ पे ये बॉक्स बन गया है। उसके बाद एक राउंड शेप देनी है आपको, जैसे नेक पे देते हैं हम, इसी तरीके से एक राउंड शेप देनी है इस न्यूज़पेपर पे एंड उसके बाद इसे कट कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने इसे कट कर लिया है। कट करने के बाद हम यहाँ पे इसकी जो नेक है वो कट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने ढाई इंच पे मार्किंग करी है एंड यहाँ पे जो लंबाई है वो मैंने यहाँ पे ढाई इंच ली है। तो यहाँ पे ढाई इंच की चौड़ाई एंड ढाई इंच की लंबाई लेंगे हम। एंड यहाँ पे मैं बता देती हूँ, ये थोड़ा छोटा नेक होगा आगे फ्रंट की तरह साइड का, तो बैक नेक जो है आपको थोड़ा सा डीप बनाना होगा। आप चाहे तो सेम नेक बना सकते हैं बट थोड़ा सा डीप रहना चाहिए आपका बैक नेक, जिससे आपके नेक में ईजिली आ जाए। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको अपनी शर्ट रखनी है, इसके ऊपर अच्छे से चेक कर लेना है कि आपका न्यूज़पेपर अच्छे से ट्रायंगल में शेप में दब रहा है या नहीं। उसके बाद मैंने यहाँ पे नेट ली है साढ़े आठ इंच चौड़ी एंड जो लंबाई है इसकी एक मीटर की है। सो यहाँ पे जो न्यूज़पेपर है हमारा उसके ऊपर इस नेट पे हम प्लेट्स डालेंगे। तो यहाँ पे थोड़ी चौड़ी चौड़ी सी प्लेट्स डालनी है आपको। तो ऊपर से हम स्टार्ट करेंगे, जो हमारा छोटा वाला नेक था वहाँ से आपको प्लेट्स को ऐड करना है। तो अच्छे से आपको इसमें प्लेट्स डालनी है पूरे ही नेक पे, जिस तरीके से मैं video में दिखा रही हूँ आपको इसी तरीके से।
पूरे नेक पे डाल लेनी है प्लेट्स को। सो गाइज़ यहाँ पे मैंने सारी प्लेट्स को डाल दिया है। अभी मैं एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट नहीं करूँगी, पहले मैं नीचे से इसे सेट करूँगी। तो नीचे की तरफ़ भी हम इस पर स्टिच करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे की तरफ़ जो है वो बारीक सी प्लेट आएगी तो वो आप ऐसे ही लाएँ, चौड़ी प्लेट ना लाएँ। जिस तरीके से ऊपर से शेप आ रहा है, इसी तरीके से आपको शेप लानी है नीचे की साइड की। तो इसी तरीके से आपको एक पैर छोड़ते हुए, दबाते हुए इस पर स्टिच कर लेना है, अच्छे से सेट करते हुए अपनी सारी प्लेट्स को। सो गाइज़ यहाँ पे मैंने नीचे से भी इसे स्टिच कर लिया है। उसके बाद एक्स्ट्रा फैब्रिक को आपको कट कर लेना है। तो यहाँ पे मैं अच्छे से इसको कट कर लूँगी। तो यहाँ पे मेरी जो नेट है वो थोड़ी चौड़ी थी। आप न्यूज़पेपर के अकॉर्डिंग ही इसमें नेट लें। तो यहाँ पे मैंने इसे, जो नेट है हमारा एक्स्ट्रा निकला हुआ सारा जो पार्ट है उसे भी कट कर लेना है आपको। तो यहाँ पे मैंने इसे अच्छे से कट कर लिया है, ये देख सकते हैं। उसके बाद हम अपनी शर्ट लेंगे एंड शर्ट के ऊपर इसे रखेंगे नीचे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से। इसका लुक कुछ इस तरीके से आएगा। एंड उसके बाद आपको इस पर ऑल पिन से अच्छे से सिक्योर कर लेना है इस नेक को, जिससे हम आप जब स्टिच करें तो बिल्कुल भी इधर उधर ना हो आपका नेक। सो गाइज़ यहाँ पे मैंने नेक को ऑल पिन से अच्छे से सिक्योर कर लिया है। उसके बाद बिल्कुल बुक ट्रायंगल के बिल्कुल बराबर बराबर आपको स्टिच करना है। बिल्कुल ट्रायंगल के ऊपर ही आपको स्टिच करना है यहाँ पे। तो इस तरीके से, जिस तरीके से मैं दिखा रही हूँ video में, इसी तरीके से आपको ले करना है। तो आप जब अपने फैब्रिक को घुमाएँगे तो निडल आपकी अंदर की तरफ़ होनी चाहिए फैब्रिक के। सो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने ट्रायंगल पे इस तरीके से स्टिच कर लिया है। कितना beautyfull इसका लुक आ रहा है अभी से ही। सो, यहाँ पे हमारा नेक जो है ऑलमोस्ट रेडी हो ही चुका है। तो ऊपर से जो है हम थोड़ा सा जो मार्जिन है वो उसे कट कर लेंगे जिससे हम जब इसमें और पट्टी लगाएँगे तो वो बाहर की तरफ़ ना दिखे हमारा मार्जिन। तो यहाँ पे मैं इसे कट कर लूँगी। कट करने के बाद आपको और पट्टी लेनी है इसी फैब्रिक की, जिससे फैब्रिक का आपका शर्ट है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये ओरेप खींचने वाली पट्टी है हमारी। तो उसके बाद आपको इसे डबल फोल्ड करना है। डबल फोल्ड करने के बाद आपको जो है इसे लगाना है, बट लगाने से पहले आप अपनी शर्ट को रॉन्ग साइड पे टर्न कर दें। रॉन्ग साइड की तरफ़ से ही आपको इसे लगाना होगा। तो सबसे पहले मैं इस पर स्टिच कर लूँगी अच्छे से। तो हमारी जो ओरे पट्टी है वो डबल फोल्ड है। इससे हमारी जो पट्टी है वो बहुत ही ईजी तरीके से लग जाएगी। उसके बाद छोटे छोटे कट लगा दें आप अपने पूरी ही पट्टी पर। ध्यान रहे आपकी सिलाई ना कटे। उसके बाद आप इसे राइट साइड पे टर्न करें अपनी शर्ट को। टर्न करने के बाद आप इस पट्टी को राइट साइड पे इस तरीके से लगा दें। ये देख सकते हैं कितना beautyfull सा इसका लुक आ रहा है एंड कितनी इजी तरीका मैंने बताया है आपको ये पट्टी लगाने का। तो बहुत अच्छे से आपको इसे इसी तरीके से लगा देना है।
सो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा नेक ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है। उसके बाद हम इसमें फ्रिल ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो इंच चौड़ी नेट की पट्टी ली है। उसके बाद इसे फोल्ड करके हम एक स्टिच दे देंगे इसके ऊपर। स्टिच यहाँ पे मैंने दे दी है, ये देख सकते हैं सीधी स्टिच। उसके बाद आप इसमें पहले प्लेट्स को ऐड करेंगे। तो जितनी चौड़ी हमने प्लेट्स अपने नेक पे डाली थी, इतनी ही चौड़ी आपको प्लेट्स डालनी है इस पट्टी में। तो पूरी ही पट्टी में मैं अच्छे से प्लेट्स डाल दूँगी। I hope आपको मेरा ये वीडियो समझ में आ रहा होगा neck design. तो प्लीज़ मेरी इस video को लाइक ज़रूर करिएगा। सो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरी ही पट्टी पे मैंने प्लेट्स को ऐड कर दिया है। उसके बाद हम अपने नेक के नीचे की साइड रखेंगे इसे इस तरीके से कुछ, एंड प्लेट से प्लेट मिलाएंगे एंड उसके बाद इसे स्टिच कर लेंगे। तो टॉप स्टिच दे देनी है आपको इसके ऊपर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बिल्कुल वही लुक ये इसमें आएगा जिस तरीके का मैंने थंबनेल में दिखा रखा है आपको। सो आपको हल्के हाथों से बिल्कुल भी खींचना नहीं है अपने नेक को, बिल्कुल हल्के हाथों से प्लेट्स को एडजस्ट करते हुए नीचे की प्लेट्स एंड ऊपर का जो पट्टी की प्लेट्स है दोनों को एडजस्ट करना है, सेम मिलाना है एंड उसके बाद इसे स्टिच करते चले जाना है। एंड एक्स्ट्रा फैब्रिक को भी कट कर लेंगे हम। सो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा नेक बन गया है। ये देख सकते हैं कितना beautyfull सा इसका लुक आ रहा है। एंड उसके बाद हम इसका बैक से न्यूज़पेपर को भी निकाल देंगे। सो गाइज़ यहाँ पे मैंने अपने न्यूज़पेपर को पूरे को निकाल दिया है एंड उसके बाद जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे भी मैं कट कर लूँगी। एंड यहाँ पे हमारा जो नेक है वो बिल्कुल रेडी है बनने के बाद। सो I hope आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। Thank you for watching.